ਕਾਂਗਰਸੀ ਸਾਂਸਦ Pratibha Singhਮੰਡੀ ਤੋਂ ਕੰਗਣਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਚੋਣ ਲੜਨ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਾਈ ਕਮਾਂਡ ਕਹੇਗੀ ਤਾਂ ਚੋਣ ਲੜਾਂਗੀ। Pratibha Singh ਨੇ ਦਲੀਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਕੰਗਣਾ ਫਿਲਮ ਸਟਾਰ ਹੈ, ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਚੋਂ ਨੇਤਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਅੱਗੇ Pratibha Singh ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੁੱਖੂ ਸਰਕਾਰ ਚੁਣੀ ਹੋਈ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਸੰਕਟ ਜ਼ਰੂਰ ਸੀ ਪਰ ਉਹ ਉਭਰੇਗਾ। ਕਾਬਿਲੇ ਗੌਰ ਹੈ ਕਿ ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਅਦਾਕਾਰਾ ਕੰਗਣਾ ਰਣੌਤ Mandi ਲੋਕ ਸਭਾ ਸੀਟ ਦੇ ਲਈ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨੇ। ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਹਾਲੇ ਆਪਣੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦਾ ਨਾਮ ਅਨਾਉਂਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਪਰ Pratibha Singh ਇੱਛਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਹਾਈ ਕਮਾਂਡ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਲਗਾਏਗੀ ਤਾਂ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਚੋਣ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਉਤਰਨਗੇ ਤੇ ਕੰਗਣਾ ਨੂੰ ਕੜੀ ਟੱਕਰ ਦੇਣਗੇ।
हमने ये मांग की थी कि कोऑर्डिनेशन कमेटी में सीनियर लोगों को डाला जाए जिनका बहुत लंबा अनुभव है और जो पार्टी को सशक्त करते हैं, वो अपना व्यू दे किस तरीके से हम किन, अ, कैंडिडेट्स को टिकट दिलाएंगे, इसके बारे में चर्चा हुई। अभी हमारे उपचुनाव भी है, उपचुनाव में भी किसको हम उतारेंगे, कुछ नाम वहाँ पर आए हैं सामने और उस पर अभी सोच विचार किया जाएगा, लोगों से फीडबैक लिया जाएगा और शीघ्र हम चाहेंगे कि जल्दी से जल्दी उनका नामों को तय करें और हम फील्ड में उतरकर पार्टी के लिए काम करना शुरू करें। देखिए, अभी भी मैंने ये हाई कमांड पर छोड़ा, हाई कमांड क्या डिसाइड करती है, किसको टिकट देना चाहती है, वो उन पर डिपेंड है। मैंने अपनी बात रख दी है और शुक्ला जी के सामने भी रख दी है और वो कह रहे थे कि हम इसके ऊपर जल्दी निर्णय करेंगे कि किसको टिकट दिया जाएगा, अगर हाई कमांड का आदेश होता है तो। ठीक है, उनके आदेश का पालन मैंने पहले भी किया है। जब रामस्वरूप जी बीजेपी के कैंडिडेट थे तब भी उन्होंने मुझे फील्ड में उतारा था, मैंने तब भी पार्टी के लिए काम किया है। उसके बाद हमारा बाई इलेक्शन हुआ, जबकि इनकी सरकार केंद्र में भी और यहाँ भी थी, तब भी मैंने इलेक्शन लड़कर जीत हासिल करके इनको सीट वो जीत के दी। तो अब ये जो इलेक्शन आया है इसमें हाई कमांड का क्या फैसला होता है, मैं वो उनकी बात सुनने के बाद ही, उम, तय करूँगी। देखिए, है तो वो himachal की बेटी है, himachal से, पर उनकी फील्ड कुछ और थी। वो फिल्म में काम करती थी, फिल्म की, अ, स्टार है। जहाँ तक राजनीति की बात है, राजनीति में लोग ऐसा व्यक्ति चाहते हैं जो उनके संपर्क में हो, जो फील्ड में सभी की जानकारी, अ, के मुताबिक काम करे। और, उम, राजनीति फील्ड मैं समझती हूँ कि काफ़ी 24 आवर्स जॉब है। आप ये नहीं बोल सकते कि मैं बॉम्बे में बैठकर, अ, ये करूँ, तो उससे लोगों को थोड़ा ये है कि हम इनको कहाँ ढूंढेंगे, कहाँ अपने काम करवाएंगे। तो ये एक कारण है जिसकी वजह से थोड़ा वो लोग, अ, सोच रहे हैं कि नहीं, अम, हमें एक सशक्त कैंडिडेट चाहिए, ऐसा उम्मीदवार, ऐसा प्रत्याशी चाहिए जो फील्ड में हो और हमारी समस्याओं का समाधान भी समय समय पर करे। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। हमारी, अ, सरकार चुनी हुई सरकार है और लोगों के मैंडेट से बनी सरकार है। अब ये, अ, ज़रूर ठीक बात है कि हमारे ऊपर कुछ संकट के बादल उभरे हैं, इनको बादलों को भी हम दूर करेंगे, अपने कैंडिडेट्स को जिताएंगे और 5 साल तक सरकार चलेगी।